तेरी लो Aagaye Raju Bhaiya. आइए भाई साहब, ओ बहन जी, ओ भाई साहब, वसीयत करवा लीजिए, एफिडेविट बनवा लीजिए, पावर ऑफ अटर्नी बनवा लीजिए, सास बहू का झगड़ा, प्रॉपर्टी का लफड़ा, तुम्हारी शादी हो गई तो फिर तलाक करवा लो।
अ, सर इंटरव्यू शुरू करें?
तो क्या शुरू हो गया क्या? तो शुरू कर दो।
हाँ हाँ हाँ। जैसा कि आप जान गए होंगे कि हमारे साथ एक लॉयर हैं, तो आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है आपका।
हेलो हेलो हेलो।
सर आप कहते हैं कि बहुत सारे केसेस लड़ते वक्त आपकी जज साहब से लंबी बहस हो जाती है, वो क्यों?
जज लोग ना रुपए देखते एकदम बदल जाते हैं। मैं पर केस जज साहब को देता हूँ दस हजार रुपए, जैसे गड्डी रखता हूँ दस हजार की, कहने लगते हैं नहीं नहीं और बढ़ाओ भाई और बढ़ाओ, पंद्रह हजार दो, बीस हजार दो, बड़ी बहस हो जाती है। लेकिन ये बहस तो मेरी उनके बंगले में होती है, आपको किस तरह पता?
<laughs> आ, सर हमने सुना है कि आप दावा करते हैं कि आप बहुत ईमानदार हैं।
मैं तो हूँ ईमानदार। अगर कोई मुजरिम जज साहब को देने के लिए जो मुझे पैसे देता है, पूरे के पूरे पैसे मैं जज साहब को पहुंचाता हूँ। मजाल है उसमें से मैं एक रुपए की भी हेरा फेरी करता हूँ। मैं तो जबरदस्त ईमानदार चल रही हूँ।
आ, सर किसी भी केस को जीतने के लिए सबसे अहम चीज क्या होती है?
सबसे अहम चीज होती है जी पक्ष का मजबूत होना।
किस पक्ष का?
अरे बाहुली, आर्थिक पक्ष।
आर्थिक पक्ष का। आपकी नजर में सबसे अच्छा लॉयर कौन है?
भाई जो अच्छा लायर होता है वही अच्छा लॉयर होता है।
दोस्तों आज हमारे साथ हैं हमारे देश के एक ऐसे जेलर जिनकी कैद से आज तक कोई भी कैदी भागा नहीं। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है आपका।
<laughs>
जेलर साहब, हमें बताइए कि आपकी जेल में सुरक्षा का कैसा इंतजाम है?
एक क्लास है। हम कैदियों की सुरक्षा खास तौर से करते हैं ताकि कैदियों को कोई परेशानी न हो।
<laughs> सर आप कहते हैं कि आपके कैदियों को बाहर से ज्यादा जानकारी उनको जेल में ही मिल जाती है, वो कैसे?
हमने हर कैदी के रूम में लैपटॉप, मोबाइल, टेलीविजन, इंटरनेट की व्यवस्था की है और अगर कभी इंटरनेट फेल हो जाए तो वाईफाई भी है, एकदम हाई फाई है। <laughs>
सर आप कहते हैं कि आपकी जेल से आज तक कोई भी कैदी भागा नहीं है, वो कैसे?
कैदियों को भागने की आवश्यकता क्या है? कैदी मुझसे पूछ के बाहर जाते हैं और काम तमाम करके वापस लौट आते हैं। वो समय के बड़े पाबंद हैं। <laughs>
<laughs> हमने ये भी सुना है कि आप बड़े कैदियों की बहुत अच्छे से सेवा करते हैं।
ये जितने बड़े बड़े अपराधी हैं, ये हमारे भविष्य के मंत्री हैं। आज दुनिया जानती है जितने मंत्री हमारे देश में हैं, इसमें से बहुत सारे पहले घोर अपराधी थे। अगर मैंने उनकी उस जमाने में सेवा ना की होती तो आज मैं मेवा कैसे खाता? मैं तो बर्बाद हो जाता। बम बम भोले।
आज हमारे साथ हैं हमारे देश के फेमस क्रिकेटर मिस्टर फ्री जी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। Welcome to our show sir. <clears throat> Sir, पिछली बार विकेट लेने के बाद आपने पाँच मिनट तक ग्राउंड में डांस किया, इसकी कोई खास वजह?
एक तो मुझे विकेट लेने की खुशी थी, और आपको तो पता है कि ऐसी खुशी मुझे साल में एक दो बार ही मिलती है। और दूसरा, मैं पूरी दुनिया को अपना डांस का टैलेंट दिखा रहा था ताकि टीवी के किसी भी रियलिटी शो में मैं अपना करियर बना सकूं। टक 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 टक।
आपने कहा कि हरभजन ने आपको प्रीति के कारण थप्पड़ मारा, ये बात कुछ समझ नहीं आई।
एक्चुअली वो हमारी स्ट्रेटजी थी। मैंने ये नोट किया कि प्रीति सारे प्लेयर को हक कर रही है, गले लगा रही है, सिर्फ मुझे छोड़ के। भज्जी का थप्पड़ खाने के बाद मैं जोर जोर से रोने लगा। प्रीति भागते भागते आई, उसने मुझे गले लगा लिया। दो घंटे तक मैं उसके गले लगा रहा। अब मैं सोच रहा हूं कि शेनवान से भी एक थप्पड़ खा लूं।
अ, वो क्यों?
शिल्पा भागती भागती आएगी, मुझे गले लगाएगी।
अ, सर, हमने सुना है मिस्टर मुकेश आपको खरीदना चाहते थे, मगर आप तो बहुत ही कॉस्टली बॉलर हैं।
कॉस्टली नहीं हूं मैं, महंगा बहुत हूं। पूरी दुनिया जानती है कि मैं एक एक ओवर में 25-25, 30-30 रन तो यूं ही दे देता हूं। मैं डांस करूं यार।
दोस्तों, आज हमारे साथ है पाकिस्तान क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के प्रेसिडेंट मिस्टर इजाज भट्ट। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। Welcome to our show sir.
अस्सलाम वालेकुम खातून।
Sir, हमने सुना है कि आपने क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को कैंसिल कर दिया है।
भाई करना ही पड़ेगा। पाकिस्तान में पेस्ट कंट्रोल हो सकता है, पाकिस्तान में पॉपुलेशन कंट्रोल हो सकता है, लेकिन पाकिस्तान में क्रिकेट बोर्ड कंट्रोल कभी नहीं हो सकता।
सर, हमने सुना है कि आपने कहा है कि India ने पाकिस्तान को करारा जवाब दिया है।
बिल्कुल, India की हिम्मत तो देखिए, महेश भट्ट को पकाने के लिए हमारे यहां भेज दिया। और तो और हमने सुना है कि आपकी वो मोहतरमा राखी सावंत भी हमारे यहां आ रही है। ये करारा जवाब नहीं तो और क्या है? ये परेशान करने की एक साजिश है India की।
आ, सर, आपने बड़े जोर शोर से कहा है कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम अगले वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल तक तो पहुंच ही जाएगी।
खातून, आपको मालूम होगा कि अगला वर्ल्ड कप पाकिस्तान में होने वाला है, तो कोई भी बाहर की टीम हमारे यहां आने वाली तो है नहीं। तो जब बाहर की टीम हमारे यहां नहीं आएगी तो पाकिस्तान अपने आप सेमीफाइनल में पहुंच गया, बल्कि पाकिस्तान चैंपियन हो जाएगा।
हाँ, तो सर, अगर कोई आ गया तो?
अगर आ गया तो हम उसे ऐसा ऑफर देंगे कि वो मना नहीं कर पाएंगे। हम उनसे कहेंगे या तो 30 साल की जिंदगी या फिर 3 घंटे का मैच।
दोस्तों, आज हमारे साथ हैं मशहूर राखी सावंत जी। आइए करते हैं उनसे कुछ चटपटी बातें। स्वागत है आपका। आ, राखी जी, आपको नहीं लगता आपकी हजार कोशिशों के बाद भी आप आइटम गर्ल से एक्ट्रेस नहीं बन पाई?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं कोई ऐसी वैसी मामूली आइटम गर्ल नहीं हूं, बल्कि महाभारत और रामायण के बाद इस देश में मैं पहली लड़की हूं जिसका स्वयंवर हुआ है, स्वयंवर हुआ है। मैं डरती नहीं किसी से, पूरी मीडिया के सामने बोलती हूं, मैं डंके के चोट पे बोलती हूं, मेरा स्वयंवर हुआ, सिर्फ मेरा।
राखी जी, अगर आपको दूसरा जन्म मिले तो आप अपने अंदर क्या बदलाव करना चाहेंगी?
अपना नाम बदलना चाहूंगी। जब कोई राखी कह के पुकारता है तो मुझे उसके अंदर एक भाई नजर आता है।
<clears throat> राखी जी, आप रक्षाबंधन पे किसको राखी बांधना चाहेंगी?
नेचुरली, नेचुरली मिक्का को। मिक्का की हरकतें देख के लगता है उसके घर में कोई माँ बहन नहीं है।
<laughs> राखी जी, आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा सपना क्या है?
मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा सपना है एक्टिंग में नोबेल प्राइज जीतना।
लेकिन एक्टिंग में तो नोबेल प्राइज मिलता ही नहीं है।
ओ जीसस, ये मैंने क्या कह दिया? तो क्या हुआ, तो क्या हुआ? यही तो मैं चाहती हूं, जो किसी को ना मिला हो वो मुझे मिले।
आज हमारे साथ है tennis player cum film producer mister Naresh Bhupathi. आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है सर। सर, ये वाला रैकेट तो मच्छर मारने का है ना?
पर रैकेट तो है ना, मुझे कोई भी रैकेट मिले मुझे तो खेलना है।
<laughs> सर, हमारे सुनने में आया था कि एक इंटरव्यू के कारण आपके पीछे लारा पड़ गई थी।
मैंने एक इंटरव्यू में कहा कि मैं लारा का फैन हूं, लारा का बहुत बड़ा दीवाना हूं। ये सुन के वो मेरे पीछे पड़ गई, जबकि सच्चाई ये है मैं ब्रायन लारा के बारे में बोल रहा था।
आ, लारा जी ने ये भी आरोप लगाया कि आप उनके सच्चे आशिक नहीं हैं।
This is shocking for me. एक दिन मैंने बड़े मूड में आके लारा से कहा, लारा मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ। वो पगली क्या बोलती है, ठीक है मेरी फिल्म ब्लू एक बार देख लो। पता है मैं रैकेट छोड़ के भागा। फिर तेरी लो Aagaye Raju Bhaiya.